हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास थर्ड की जो आपकी न्यू बुक है इंग्लिश की Santoor, उसका chapter number six paper boats. So इसमें जो है एक लड़की है जिसका नाम मीना है, वो पेपर बोट बना रही है और स्ट्रीम जो है उसके अंदर वो उनको डाल रही है और उसकी बोट जो है आगे जा रही है। तो इसी से रिलेटेड वो है कि आगे क्या होता है। सो स्टार्ट करते हैं। Meena walked towards the stream near the bamboo bridge. तो बैम्बू ब्रिज के पास क्या था, एक स्ट्रीम थी, वहाँ पर वो जा रही थी। अब स्ट्रीम क्या है, एक छोटी सी नदी बोल सकते हो या फिर एक जगह जहाँ से पानी जाता है, चलता रहता है। She bent a little and put a paper boat in the water. वो क्या हुआ, थोड़ी सी बेंट, बेंट का मतलब होता है झुकना, वो थोड़ी सी झुकी और एक पेपर बोट को उसने उस पानी में डाल दिया। It sailed down, sailed का मतलब हो गया कि वो जो है पानी के साथ आगे बह गया। It sailed down the stream swiftly, वो अच्छे से उसके साथ स्ट्रीम के साथ जा रहा था। मीना वॉज डिलाइटेड, डिलाइटेड मतलब खुश, मीना जो है बहुत खुश हो गई थी। She went on putting several paper boat in the stream. उसके बाद उसने क्या किया, वो और भी जो उसने पेपर बोट्स बनाए थे या लेकर आई थी या बना रही थी, वो उसने बहुत सारी पेपर बोट्स वहाँ पर डाल दी स्ट्रीम में। Now next, as the boat floated down the stream, जैसे जैसे बोट जो है नीचे जा रही थी, यानी कि मतलब फ्लोट करके उसके साथ साथ जा रही थी आगे, she saw a naughty boy pushing the boats into the water. तो उसे जो एक लड़का दिखाई देता है जिसे वो क्या बोलती है, नोटी, यानी कि जो शरारती होता है। वो क्या कर रहा था, उसकी बोट को उल्टा कर रहा था पानी के अंदर, यानी कि उन्हें डुबा रहा था। मीना स्टेयर्ड, स्टेयर्ड मीन्स घूरना, वो उसे घूरती है एट द बॉय एंग्रीली, बहुत गुस्से से उसे घूर रही थी। She did not care for Meena's, sorry, he did not care for Meena's angry face. उसने मीना की, मतलब मीना जो गुस्से वाला फेस बनाया था उससे उसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था। शी शाउटेड, अब देखो जहाँ भी शी आएगा मतलब मीना की बात हो रही है, और ही आएगा तो लड़की की बात हो रही है, यानी कि लड़के के लिए आप ही यूज़ करते हो, लड़की के लिए शी। शी शाउटेड, शाउटेड मतलब चिल्लाना, जोर से चिल्लाए, स्टॉप, कि रुक जाओ। But the boy did not stop, लेकिन वो लड़का जो है नहीं रुका। Why are you overturning the paper boats? Overturning यानी कि उल्टा कर देना, उनकी बोट को वो क्या कर रहा था, उल्टा कर रहा था, उल्टा करना। सो वो पूछती कि तुम मेरी बोट को उल्टा क्यों कर रहे हो, ओवरटर्न क्यों कर रहे हो? नहीं, मीना आस्क्ड एंग्रीली, वो बहुत जोर से चिल्ला के पूछती है। Because it's fun replied the boy. तो बॉय बोलता है, जवाब देता है, रिप्लाई का मीन्स जवाब देना, कि मुझे इसमें मज़ा आ रहा है, मुझे अच्छा लग रहा है। It may be fun for you but those are my paper boats said Meena, कि ये तुम्हारे लिए फ़न है लेकिन ये मेरी पेपर बोट्स हैं जो मैंने बनाई हैं। So you just stop overturning my boats, तो तुम जल्दी से इन्हें ऐसे उल्टा करना भी बंद कर दो क्योंकि मैं और भी बनाने वाली हूँ, मुझे अच्छा लग रहा है। The boy thought for a minute, उसने एक मिनट के लिए सोचा, and said I will not do it again, ठीक है मैं दोबारा नहीं करूँगा। But I also want to play, लेकिन मुझे भी तुम्हारे साथ खेलना है। Can you help me, तो क्या तुम मेरी हेल्प करोगी? Meena said I have enough paper, मेरे पास बहुत सारे पेपर हैं। You can make boats for yourself, तुम भी अपने लिए बोट्स बना सकते हो उन पेपर से, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। द बॉय आंसर, तो फिर से वो बच्चा जवाब देता है लड़का, I don't know how to fold the paper to make boats, लेकिन मुझे पता ही नहीं कि पेपर को फोल्ड करके बोट कैसे बनाई जाती है।
Meena said that's easy ये तो बहुत आसान है। I will help you मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। She showed him how to make a boat अब देखो शी आया मतलब मीना। मीना ने उसे क्या किया? एक पेपर लिया और फोल्ड करके दिखाया कि कैसे बोट बनाई जाती है। Meena took out coloured paper of different sizes तो मीना के पास कौन से पेपर यहाँ पर देखो कलर्ड पेपर है डिफरेंट साइज़ के अलग अलग साइज़ के। She showed the boys boy how to fold and refold the paper to make a boat तो उसने पहले फोल्ड किया, फिर उसको दोबारा से खोल दिया। रिफोल्ड मीन्स दोबारा से खोल देना, जो भी चीज़ फोल्ड हुई है उससे। सो, वो पेपर को उससे फिर से खोला ताकि वो लड़का जो है बोट बना पाए। The boy watched carefully उसने बहुत ध्यान से देखा। Then he took a piece of paper and started to make a paper boat फिर उसने जो है एक पेपर लिया और उसके बाद उसके जो है बोट बनाना उसने शुरू किया। Soon a few boats were ready जल्दी उन्होंने बहुत सारी मतलब कुछ बोटें वहाँ पर बना ली थी। Meena gently put her boat in the stream फिर मीना ने बिल्कुल आराम से जेंटली मीन्स मतलब धीरे से आराम से जो अपनी बोट को उसमें डाला स्ट्रीम में। The boy put his boat in the stream too और लड़के ने भी अपनी बोट को स्ट्रीम में आ, मतलब डाल दिया पानी में छोड़ दिया। The boy boat sail down the stream both enjoy watching the boat और उसके बाद सेल डाउन यानी कि पानी के साथ वो जो है बह गई थी स्ट्रीम में जो पानी चल रहा था उसके साथ साथ उनकी दोनों की बोट बह गई थी। एंड बोथ बोथ का मतलब दोनों एंजॉयड वॉचिंग the boat दोनों ने जो है वो बोट को ऐसे जा रही थी जब वो बह रही थी तो उन्हें अच्छा लग रहा था और वो उसको देखकर एंजॉय कर रहे थे। अब कुछ वर्ड्स आए हैं डिलाइट डिलाइट का मतलब क्या है? खुश। ठीक है, वो उन्हें देखकर जो है बहुत खुश हो रही थी। सेवरल यानी कि कुछ ओवर टर्निंग यानी कि उल्टा कर देना। स्ट्रीम का मतलब एक नदी जो हमने अभी मतलब एक छोटी नदी आप बोल सकते हो वोच्ड वोच्ड का मतलब होता है देखना okay now what was Meena playing with Meena किसके साथ खेल रही थी? तो Meena was playing with paper boats तो किसके साथ खेल रही थी वो? पेपर बोट्स के साथ। Why was Meena angry Meena was angry and why Meena angry थी लेकिन क्यों? Because the boy was overturning her paper boats क्योंकि वो जो लड़का था वो उसकी बोट्स को क्या कर रहा था? ओवर टर्न कर रहा था, यानी कि उल्टा कर दे रहा था। How did Meena help the boy अब मीना ने हेल्प बच्चे की उसकी लड़की की हेल्प कैसे की? So Meena help the boy by showing him how to fold the paper and make his own boats उसने उस लड़के को सिखाया कि कैसे तुम पेपर को फोल्ड कर सकते हो और अपने लिए खुद ही बोट्स बना सकते हो। ना अब इसका आंसर आपको खुद से देना है। Meena made paper boats what else can you do with papers अब आप पेपर से क्या क्या बना सकते हो? जैसे कई बार डॉग का फेस बनाते हैं फ्रॉक बनाते हैं काइट बनाते हैं तो जो जो चीज़ें आप बना सकते हो वो आपको यहाँ पर बतानी है। आप बना भी सकते हो अपने फ्रेंड्स के साथ बैठ के। What game do you play with your friends which one do you like the most अब आपको कौन सा गेम पसंद है वो आपको यहाँ पर बताना है क्यों पसंद है। स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स अब आपको बताना ये सच है या झूठ है। The boy thought it was fun to overturn paper boats लड़के को ये अच्छा लग रहा था कि वो बोट को उल्टा कर रहा था। सो that is true वो बोलता है it is fun for me Meena ran run home to complain about the boy. So ये फॉल्स है क्योंकि वो घर पे नहीं भागी थी इसकी कंप्लेन करने के लिए। The boy told did not know how to make a paper boats. तो लड़के को Paper Boats बनाना नहीं आता था, ये भी ट्रू है। Meena had only white paper, ये फॉल्स है क्योंकि उसमें आया है ना कि उसके पास डिफरेंट साइज के अलग अलग कलर पेपर्स थे। सो ये भी क्या हो गया, false. Now tell the story of Manish saves the ant to the class. अब ये स्टोरी आपको अपने अकॉर्डिंग बनानी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मनीष है, he was going for his school. देखो लड़की के लिए आपको हिज और लड़की के लिए हर यूज़ करना है, तो वो अपने स्कूल जा रहा था। Then he saw an ant, उसे जो क्या है एक आंट दिखाई दी जो क्या हो रहा था, uh, जो स्ट्रगल कर रही थी, that is struggling in a puddle of water, पानी के अंदर। So he just make a paper boat and throw it in the stream और the puddle of water. और then उसके बाद the ant climbed on that boat and Manish saved the ant, and after that he just say goodbye to the ant and he went for school. So इस तरह से आप इसको बना सकते हो। आप अपने अकॉर्डिंग एक स्टोरी को कैसे भी बना सकते हो, ये आपको अपने बनानी है। Now read the following sentence, observe the underline words. देखो Meena walk towards the stream near the bamboo bridge. Bamboo bridge के पास जो स्ट्रीम थी वो वहाँ गई। She bent a little and launched a paper boat. वो जो है थोड़ी सी झुकी, ठीक है। यहाँ पर शी का मतलब भी वह है और ही का मतलब भी वह है कि वह या फिर वो, ओके। अब यहाँ पर शी आया है इंस्टेड ऑफ मीना। मीना की जगह उन्होंने क्या यूज़ किया, she. Now the boy jumped into the stream and pulled the boat out. लड़का उसमें जंप किया और बोट को निकाल लिया। He gave it to Meena. अब यहाँ पर क्या आया है, दो उस लड़की के लिए ही आया है। सो अब यहाँ पर आपको ही एंड she fill करना है। जहाँ भी लड़की है उसके लिए आप she fill करोगे और लड़का है तो ही। Rani likes play playing outside. Rani को जो है बाहर खेलना पसंद है, तो रानी क्या है, लड़की, तो क्या आएगा she. She likes flying kites. Sahil has a top. Sahil के पास एक टोप है। Dash that play sorry dash play with it every day. अब साहिल क्या है, लड़का, तो क्या आएगा he. He play with it every day. Durga is a five year old. Durga जो है पाँच साल की है, तो दुर्गा क्या है, लड़की, तो क्या होगा she is going to school. Ranjeet goes to school regularly. अब रंजीत क्या है, लड़का, तो ही लाइक्स रीडिंग स्टोरी। जैसे आपको याद कर रखना है कि जहाँ पे लड़की होती है उसके लिए आप she use करते हैं और लड़का होता है तो ही यूज़ करते हैं, मीनिंग दोनों का सेम होता है। Now look at the picture. अब यहाँ पे देखो कुछ बुक्स इस कैबिनेट के अंदर है, बॉल इसके बुक्स के अंदर है, चेयर के ऊपर बैग रखे हैं, टेबल के नीचे जो है कार रखी है। अब देखो आप एक चीज़ देखोगे, बुक्स के अंदर, अंदर के लिए आप यूज़ करोगे इन, ओके, यानी कि बुक्स के अंदर है, कैबिनेट के अंदर है, बेड के ऊपर है, चेयर के ऊपर है, ग्राउंड के ऊपर है, तो इसके लिए आप यूज़ करोगे ऑन। कोई चीज़ अगर नीचे रखी है किसी चीज़ की, जैसे इस टेबल के नीचे ये कार रखी है, तो ये क्या हो जाएगा अंडर।
तो अब यहाँ पर आपको यही चीज़ें देखनी कि कहाँ पर आपको इन लगाना है। अगर किसी चीज़ के अंदर वो रखी है तो इन हो जाएगा, ऊपर रखी है तो ऑन हो जाएगा, और किसी चीज़ के नीचे रखी है तो under. Now the bat is dash the bed. अब बेड कहाँ है? बेड के ऊपर है। ऊपर है तो क्या होगा? On. The bag is dash, bag कहाँ है? On the chair. The ball is, ball कहाँ है? बॉक्स के अंदर, तो in the box. The car is dash the table. अब टेबल के कहाँ है? नीचे। नीचे के लिए क्या यूज़ करेंगे आप? Under, under the table. The books are dash in the shelves, तो कहाँ है? In the shelves. Okay, on का मतलब होता तो कहाँ होती है बुक्स, यानी कि वो सेल्स के ऊपर रखी होती है, लेकिन अंदर रखी है तो इन। नाउ नेक्स्ट है follow the step to draw a rangoli. अब आपको यहाँ पर ये रंगोली ड्रॉ करनी है। यहाँ से कुछ इस तरह से ये जाते हुए, यस लाइक दिस, कुछ इस तरह से आपकी रंगोली है। एंड देन दूसरा पार्ट जो है इसके यहाँ से इस तरह से बन रहा है। सो इस तरह से आपको इस रंगोली को ड्रॉ करना है। Now write a few line about the picture using the following clues. अब देखो यहाँ क्या है, पार्क है, चिल्ड्रन है, प्ले है, सी सो, स्विंग, स्लाइड्स, सारे झूलों के नाम है, एंजॉइंग एंड हैप्पी। सो अब यहाँ पर आपको कुछ बनाना है, तो मैंने कुछ तीन चार लाइंस बनाई है, आप इसके अकॉर्डिंग उन्हीं शब्द को लेकर आपको बनाना है। देयर इज़ अ पार्क, तो यहाँ पर एक पार्क है। The children are playing very happily in the park, वो बहुत खुश हैं इस पार्क में जब खेल रहे हैं तो। Now they are playing in slide, swings and seesaw. वो कहाँ कहाँ खेल रहे हैं? स्लाइड कर रहे हैं, स्विंग कर रहे हैं और सीसो पर खेल रहे हैं। And they are enjoying there, और उन्हें जो है वहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है। Now all the answer are related to the toys and games. अब ये हिंट दी है, ये पजल है, आपको इसे कंप्लीट करना है और जितनी भी हैं। अब देखो यहाँ पर नंबर वन लिखा है, तो यहाँ देखो अक्रॉस का मतलब ऐसे, डाउन का मतलब नीचे। A round object that spin on the needle, एक राउंड ऑब्जेक्ट जो नीडल पे स्पिन करता रहता है। नंबर टू वाले पे आपको देखना रख रहा उसमें, ये क्या होता है आपका टोप, स्पिनिंग टोप जिसे इस बोलते हैं वो। Now an object use to hit a ball, एक ऑब्जेक्ट जो बॉल को हिट करने के लिए यूज़ किया जाता है तो वो क्या होता है? बैट। नेक्स्ट है and round ball, glass ball use for playing, क्या होती है जो राउंड ग्लास बॉल होती है यूज़ की जाती हैं। तो देखो ये वाला पूरा आपका खाली है, तो क्या होते हैं वो? मार्बल्स। तो क्या होते हैं वो? Marbles. Now a game played using a ball, using a ball and your foot, तो उसे क्या बोलते हैं? फुटबॉल। फुट Ball, L L. Now a round object use to play, एक राउंड ऑब्जेक्ट जो खेलने के लिए यूज़ किया जाता है बॉल, क्योंकि ऑलरेडी बी था तो बी से तो बॉल ही बनेगा। A seat tied by ropes and which move front and back, एक सीट जिसको आपको बांधा जाता, मतलब जिसको बांधा जाता है इस तरह से रस्सियों से, उस पर बैठने के लिए एक सीट होती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? Swing, I N N G. Okay, now talk to your elders at home, find out what games they played when they were young. अब आपको अपने एल्डर्स से बात करनी है, वो कौन से गेम खेलते थे। Learn a game from them and share with your friend, preferably in small groups. आपको पता करना कौन सा गेम खेलते थे, उसके बाद आपको सीखना है और अपनी क्लास में आके आप अपने बच्चों के मतलब अपने फ्रेंड्स के साथ खेल सकते हैं। Now this is self assessment, ये आपको अपने अकॉर्डिंग करना है। I can recite the poem, क्या आप पोएम जो है रिसाइट कर सकते हैं, अकेले कर रहे हो, सॉरी ग्रुप में कर पाते हो, पेयर्स में कर पा रहे हो, या फिर टीचर के बाद कर पाए, या अकेले खुद से कर पा रहे हो। आप जो भी कर पा रहे हो उसको टिक कर दोगे कि मैं अकेले भी कर सकता हूँ, या फिर टीचर के रिसाइट करने के बाद कर रहा हूँ तो आपको उस पर टिक कर रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग ये सेल्फ असेसमेंट है जो आपको करना है। सो सेकंड क्वेश्चन है, I can read the stories. आप स्टोरी कैसे पढ़ सकते हो, खुद से या अपने क्लासमेट के साथ या फिर टीचर की हेल्प से। जो भी आप कर सकते हो उस पर आपको टिक लगाना है। I can write, क्या, अ, मतलब क्या लिख सकते हैं, by copying from the book और the board. आप, अ, बोर्ड पर देख कर, बोर्ड से देख कर, बुक से आप देख सकते हो, लिख सकते हो। बाय माई टीचर स्पीक, जब टीचर बोलता है तो भी मैं लिख सकता हूँ। क्लासमेट की हेल्प से लिखता हूँ या खुद से लिखता हूँ। I can tell the stories that I have read और लिसन। आप स्टोरीज बता सकते हैं जो आपने सुनी है या फिर देखी है। बाय माई सेल्फ, खुद से, विदाउट एनी हेल्प और with the help of the teacher, teacher की हेल्प से, बाय यूजिंग द बुक और बुक को पढ़कर। तो जो भी आपका आंसर है आपको उसमें से किसी में एक टिक करना है। I was able to, और मैं क्या कर सकता हूँ, ऑल द एक्सरसाइज क्वेश्चन, सारे जितने भी क्वेश्चन होंगे चैप्टर के उन सबके आंसर्स दे सकता हूँ। Most of the exercise question ज़्यादातर के दे सकता हूँ, अब फ्यूअर या फिर कुछ के आंसर मुझे पता होते हैं कि ये हैं। सो, ये था आपका चैप्टर। अब इसके साथ में इसके जो extra new words and question answer वगैरह है वो भी कर लेते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं न्यू वर्ड से। So stream, naughty, angrily, overturning, stop, enough, fold and gently. अब वर्ड मीनिंग आपके आते हैं इससे। स्ट्रीम का मतलब क्या होता है? अ स्मॉल रिवर और फ्लोटिंग बॉडी ऑफ वाटर। कोई भी मतलब पानी की जो भी पानी तैरता रहता है, फ्लो करता रहता है, उसे हम बोलते हैं, या फिर कोई छोटी सी river. Naughty, behaving badly in a playful way, किसी से मतलब मजाक के रूप में किसी से, अ, थोड़ा सा गलत व्यवहार करना, okay, just as a prank या फिर उसके रूप में, ज़्यादा नहीं। Angrily in a angry way, गुस्से में। Overturning, turning something, something upside down, किसी चीज़ को ऊपर नीचे कर देना, उल्टा कर देना। स्टॉप, To make someone or something cease to move or act, किसी को कोई चीज़ करने से रोक देना। Enough, as much as is necessary or required, जितना की ज़रूरत है सिर्फ उतना ही। Fold, to bend or crease something to so that one part cover another, किसी चीज़ को मोड़ना या फिर उसको मतलब एक तरह से मोड़ देना ताकि वो दूसरे वाले पार्ट को कवर कर ले। Gently, in a careful and kind way, बहुत ही आराम से किसी चीज़ को करना। नाउ क्वेश्चन आंसर है जो आपकी बुक से हैं वो वाले। Where did Meena put the paper boat, paper boat कहाँ दिया डाला था उसने? So Meena put the paper boat in the stream. Why did Meena get angry, Meena को गुस्सा क्यों आया था? So Meena got angry because the boy was turning her boats, turning her paper boats, overturning. How did Meena help the boy, अब मीना ने उसकी हेल्प कैसे की? Meena help the boy by showing him how to fold the paper and make his own boats, कि कैसे वो पेपर को फोल्ड करके अपनी बोट्स बना सकता है। What did Meena and the boy do together at the end, last में उन्होंने क्या किया? So Meena and the boy put their boats in the stream and watch them sail together, और अपनी बोट्स बनाई और उनको पानी में डाल दिया और देखा कि वो कैसे नीचे जा रही। नाउ कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन है। Where did Meena boat the paper boats, Meena put the paper boats in the stream near the bamboo bridge. कहाँ वो डाल रही थी? वो बैम्बू ब्रिज के साथ में जो स्ट्रीम थी वहाँ पर। What did the naughty boy do to Meena's boats, Meena की बोट के साथ नोटी बॉय ने क्या किया? He push them overturning them in the water. वो क्या कर रहा था? उनको या तो पानी में डुबा रहा था या फिर ओवरटर्न कर रहा था। Why did Meena got angry with the boy, Meena गुस्सा क्यों आया? Because he was ruining her paper boats, क्योंकि उसकी पेपर बोट्स को ख़राब कर रहा था। What reason did the boy give the for overturning the boats, उसने क्या बोला कि मैं क्यों कर रहा हूँ? Because he thought it was fun, क्योंकि उसके लिए वो क्या था? फन था, मजाक था। How did Meena solve the problem, Meena ने सोल्व कैसे की प्रॉब्लम को अपनी? She offer to share her paper boats, her paper and teach the boy how to make his own boats. तो उसने क्या किया, उसे बोला कि ठीक है मैं तुम्हें अपने पेपर्स दूंगी, तुम्हें बताऊंगी कि कैसे बोट बनाना है, और इस तरह से उसने अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर लिया। What did Meena use to make the boats, boats बनाने के लिए क्या यूज़ कर रही थी? Papers. How did the story end, end कैसे होती है? Meena and the boy put their put their paper boats in the stream and enjoy watch watching them sail together. उसको देखते हैं उनकी पेपर बोट जो सेल कर रही होती है, यानी कि बह रही होती है पानी के साथ में। सो, ये था आपका chapter number six paper boats. इसके क्वेश्चन आंसर, न्यू वर्ड वगैरह जो भी है एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर सब हो गया। तो इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today, and please like, share and subscribe. Thank you.